फ्रेंड, इस प्रकार की अब बार बार वीडियो मैं नहीं बनाऊंगा। अगर आपको सीखना है या कुछ करना है तो शुरू से लेके आखिर एंड तक इस वीडियो को अच्छी तरह से वॉच करें, तभी आप समझ पाओगे कि मैं क्या कुछ बना रहा हूँ, किस लिए बना रहा हूँ और कैसे बनेगा हमारा ये सर्किट। बाकी आप खुद समझदार हैं, आप समझ ही जाओगे कि हम क्या बना रहे हैं। आज मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ ऐसा सर्किट जिससे हम अपनी एसी सप्लाई की 50 हर्ट्ज frequency को चेंज करके 100 या उससे कई गुना ज़्यादा फ्लैक्चुएट कर सकते हैं frequency को। जो काम हमारा 50 हर्ट्ज की frequency पे नहीं हो पाता, उन कामों को हम frequency को चेंज करके अपना पूरा कर लेंगे। बाकी आप खुद समझदार हैं, आप समझ ही जाओगे, मुझे पता ही है। तो फ्रेंड, इसके लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी एक EST की। ये EST वैसे तो फ्रेंड मैंने ले रखी है कलर टीवी की ख़राब EST। आप अगर चाहो तो कलर टीवी की ख़राब EST ले सकते हो, ब्लैक एंड वाइट टीवी की पड़ी हो तो उसे भी आप काम में ले सकते हो। अगर आपके पास कोई स्कूटर की EST हो, मोटरसाइकिल की हो, जो मर्जी हो, उन सभी को आप इस तरह से काम में ले सकते हो। तो फ्रेंड, मैंने ये EST ले ली है और आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो इसके लिए मैंने इस पर पहले से ही इसकी वायर की छः छः टर्न दोनों साइड में दे रखी है। वैसे तो बारह टर्न दे दी है और बीच में से मैंने इन तार का जो जोड़ है उसे बाहर निकाल लिया है। अभी ये छः टर्न, एक दो तीन चार पाँच छः टर्न यहाँ इधर हो गए और एक दो तीन चार पाँच छः, छः टर्न इधर हो गए और ये लंबी वायर हो गई इकट्ठी, ये कोयल बन गई और ये हमने इसके तीन सिरे बना लिए। अब हमको ज़रूरत पड़ेगी एक मॉसफेट की और एक ज़रूरत है हमें रेजिस्टेंस की। सिर्फ इन तीन कंपोनेंट से हम अपने frequency को चेंज करने वाला जुगाड़ कह सकते हैं या सर्किट वो बनाएंगे। और एक हम ले लेते हैं ये पावर बैंक की बैटरी जो कि छः पॉइंट तीन, तीन पॉइंट छः वोल्ट की है, इससे हम इस सर्किट को चलाएंगे। तो फ्रेंड, EST के वायर को मैंने बीच में से कट कर लिया है, ये देखिए। और अभी हम क्या करेंगे, एक ले लेंगे ये अपने सिरंज वाली वो नीडल की कैप है जो इसमें सुई डाली हुई आती है, नई सुई, ये ले लेते हैं क्योंकि हमें इसको, इस कैप को इसके ऊपर चढ़ाना है इस तरह से। इन दोनों सिरों को आपस में जोड़ना नहीं है, थोड़ा दूर रखने के लिए, गैप बनाने के लिए हमने इसकी ज़रूरत पड़ेगी। और अभी हम ये इसमें लूज है तो वायर के ऊपर हम टेप चढ़ा देते हैं।
क्योंकि frequency क्योंकि फ्रेंड हमें जितनी frequency की ज़रूरत पड़नी है उस frequency को चेंज हम यहीं से करेंगे। और आप video को अच्छी तरह से गौर से देखते रहना, फिर आप बोलते हो सर समझ में नहीं आया। आप video को अच्छी तरह गौर से देखते नहीं हो, हालांकि इतनी ज़्यादा समझ में न आने वाली तो इसमें कोई बात ही नहीं है, और न ही कोई ज़्यादा मैं कोई ऐसी video बनाता हूँ कि किसी के समझ में ना आए। कठिन video तो मैं बनाता ही नहीं हूँ। एंड एक साइड से हमने इसको पूरा टाइट कर दिया, एक साइड से थोड़ा कम टाइट करेंगे क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी गैप को कम ज़्यादा करने की। तो अभी हमने इस पर थोड़ी सी टेप चढ़ा दी, देखते हैं शायद हमारा पूरा आ जाए। तो फ्रेंड ये हमने इसमें गैप दे दिया बीच में, इसको हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से गैप को कम ज़्यादा करके हम frequency को चेंज करेंगे। और ये आगे से हमारा वायर हमने छिल के रख दिया। चलिए अब हम इसको सोल्डरिंग कर देते हैं। फ्रेंड इस डिवाइस का सर्किट डायग्राम आपको video में आगे मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड EST के इस कोयल के पहले सिरे को हम मॉसफेट के सेंटर वाली पिन पे लगाएंगे यहाँ पे। अभी आप अच्छी तरह से देख लेना, फिर आपको सर समझ में नहीं आया। अभी हम ये रजिस्टेंस ले लेते हैं। ये पहली पिन मॉसफेट की गेट है जो कि ट्रांजिस्टर में बेस होती है और मॉसफेट में इसको गेट कहते हैं। तो हमारी ये होगी गेट पिन और ये EST के कोयल के एंड ऑफ सिरे पे इसको सोल्डरिंग कर देते हैं। फ्रेंड हो सकता है video थोड़ी सी बड़ी हो जाए, पर अगर आपने इस video को अच्छी तरह से वॉच कर लिया ना तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे frequency से रिलेटेड, और आपको बार-बार कुछ और video देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब ये दो हमारे कंपोनेंट कंप्लीट हो गए। अब इस बैटरी का पॉजिटिव वायर है जो, वो हम लगाएंगे इस EST के बीच वाले पॉइंट पे।
यहाँ पे लगा दिया। और ये नेगेटिव सिरा, नेगेटिव वायर को हम लगाएंगे यहाँ पे। हो सकता है फ्रेंड आपको आवाज़ सुनाई दे रही हो। ये हमारी ई एस टी वर्क करना शुरू कर दिया है। अभी हम एक बार इसमें एक वायर का टुकड़ा और लगा लेते हैं ताकि हमें इसको बंद करने में थोड़ी आसानी हो उसके। आप इस सर्किट को बना के किसी बॉक्स में फिट कर लेना अच्छी तरह से, और यहाँ पे आप एक ऑन ऑफ स्विच भी लगा सकते हैं। ये मैंने आपको दिखाने के लिए एक बार इस सर्किट को ओपन रखा है ताकि आपको कुछ समझ में आ सके कि हमने क्या कुछ बनाया है, कैसे बनाया है और कैसे वर्क करेगा। इसको थोड़ा साइड में रख देता हूँ ताकि इसका कोई गलत मतलब ना निकाल ले और ऐसे ही फालतू का मेरे चैनल पे कोई स्ट्राइक आए या कोई मेरे चैनल पे इफेक्ट पड़े, क्योंकि ये तो मैंने वैसे ही एक बार तार यहाँ पे आपको दिखाने के लिए लगा दिया ताकि frequency का सही पता चल सके। अभी मैं एक बार इसको साइड में रख देता हूँ, बाकी हमें तो हमारी frequency से मतलब है। अभी आप देखिएगा फ्रेंड, आप वायर को यहाँ से पकड़ सकते हैं, यहाँ से टच कर सकते हैं, आपको वैसे कोई करंट वगैरह नहीं लगने वाला। बाकी सेफ्टी तो रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, वो तो एक अलग बात है। बाकी इतना तो आपको स्ट्रगल करना ही पड़ेगा, ठीक है। पर हाँ, अपनी सेफ्टी खुद रखें, जितना हो सके तो वायर से दूर दूर रहें। यहाँ पे किसी तार को टच ना कर लें, आपका हाथ ना लग जाए। बाकी आप पहले अगर आप बनाना हो ना तो इस सर्किट को कंप्लीट अच्छी तरह से बना के चेक करके पहले इसे डब्बे में फिट कर लेना, उसके बाद इसे यूज़ करना, क्योंकि ये डिब्बे से बाहर रह जाएगा। यहाँ से हमें गैप की ज़रूरत पड़ेगी कम ज़्यादा फिक्स करने की, जिससे कि हमारा हमें जो काम करना है हमारा वो काम हो जाए। तो फ्रेंड ये मैंने यहाँ पे लगा दिया है वायर को, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, आप देख पा रहे होंगे जैसे मैं वायर को दूर लेके जा रहा हूँ 230-40 वोल्टेज, क्योंकि ये नॉर्मल मीटर है मेरा, सस्ता मीटर है, ये frequency को नहीं बता सकता, वरना आपको frequency मैं यहाँ पे निकाल के दिखा देता कि कैसे चेंज हो रही है। पर हाँ, आपको वोल्टेज से आइडिया लग जाएगा। जैसे मैं इसके पास लेके आऊँगा, ये देखिए फ्रेंड कैसे वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रही है ना, मतलब कि जो हमारी 50 हर्ट्ज की frequency है उसको ये बीट कर रहा है, उसको ख़त्म कर रहा है।
और हमें अपना, अगर हम आपको कोई डाउट लगे, आपकी frequency अगर शायद मैच नहीं कर रही हो, आपका सिस्टम काम नहीं कर रहा हो, तो आप बहुत ही बारीकी से इसको हल्की हल्की इस गैप को धीरे धीरे करके एक बार सुई जितना गैप नज़दीक कर लिया, फिर आप चेक करोगे कि हमारा सर्किट काम कर रहा है या नहीं। अगर फिर भी काम न करिए, मैं एक बार आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, इसको मैंने यहाँ से तार को हटा दिया है। फ्रेंड, अगर आपका काम न बने तो बिल्कुल थोड़ा सा इसको अंदर की तरफ लें और फिर आप इसको चेक करोगे। अगर आपका काम बनता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आप इसको बिल्कुल नॉर्मल सा लगाएंगे, फिर चेक करेंगे। इस तरह से फ्रेंड एक बार आपको थोड़ी सी दिक्कतों का सामना तो करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम भी लगेगा आपको, काफ़ी मेहनत है शुरुआत में। जब आपने एक बार इस गैप को, ये जो आपका गैप है ना, इस गैप की अगर एक बार सेटिंग होगी ना आपकी, और ये एक डिपेंड ये भी करता है फ्रेंड कि आपकी इस तार की दूरी कितनी है। मान लीजिए ये आपका पोल है, तो इसकी लंबाई जो डिस्टेंस है तार की वो कितने की लंबी है उस पर भी डिपेंड करता है। इसी के कारण हमको इस डिस्टेंस की जो चक्कर है उसको दूर करने के लिए हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है, अपने इस गैप को आगे पीछे करके सेट करने की। तो फ्रेंड आप बारीकी से बस आपको इस सर्किट के कंप्लीट बनने के बाद ये चालू हो जाएगा तो आपको पता लग ही जाएगा कि यहाँ पे स्पार्क लेने लग जाता है, इसमें हाई वोल्टेज निकलती है, वो तो आप चेक कर ही लोगे। उसके बाद आपका चेक करने का काम सिर्फ यही रह जाता है कि बड़ी ही बारीकी से आप इस गैप को सेट कर एडजस्ट करना है, धीरे धीरे बिल्कुल नॉर्मल सा, हल्के हल्के हाथों से। जब इस गैप की डिस्टेंस को आपने एडजस्ट कर लिया ना एक बार, तो एक बार आपके यहाँ पे तार को टच करते ही आपका काम हो जाएगा। आप एक बार लगाओगे आपका काम शुरू, और जब काम को बंद करना हो तो फिर से इस सर्किट को ला के आप तार को दोबारा टच करोगे, आपका काम बंद हो जाएगा। बस यही रिपीट करना है आपने, जब जब आपको ज़रूरत पड़े तब आप क्या करोगे, जैसे ये नेगेटिव या पॉजिटिव वायर है, इन दोनों में आप चेक कर लेना बारी बारी से, जिसमें भी आपके सेटिंग बैठे उसी में ठीक है। बस ध्यान ये रखना है, ध्यान में रखने वाली ये गैप वाली बात है सिर्फ। इसमें आप लगा के भी छोड़ सकते हो परमानेंट, एक बार चेक करने के लिए। इधर से आप लगा दोगे और इधर से आप गैप सेट करोगे, एडजस्ट करके देख लेना कि कहाँ से हमारी पचास हर्ट्ज की frequency है जो बीट हो रही है।
उसमें चेंजिंग हो रही है। तो फ्रेंड आई होप कि आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। बाकी आप खुद समझदार हैं, इससे ज़्यादा तो मैं आपको कुछ ज़्यादा समझा नहीं सकूँगा क्योंकि ये वीडियो ही कुछ ऐसी है। तो फ्रेंड इस तरह से आप ये सर्किट बना लेना। और इस सर्किट का जो ये मॉसफेट लगा हुआ है इसका नंबर है I R F Z चौवालीस N double four N MOSFET है ये। और ये जो इसमें रजिस्टेंस लगी हुई है ये है फ्रेंड 220 ओम की, 220 ओम। और ये 3.6 वोल्टेज का एक सेल हो गया जो पावर बैंक का है। ये हो गई हमारी ई एस टी। बाकी मैं एक इसका सर्किट डायग्राम बना के आपको वीडियो में दिखा दूंगा।
फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।